हाय एवरीवन, तो आज मैंने बनाया रिरुआ, या जिसे आप लोग तरोई के नाम से भी जानते हैं, इसकी मसालेदार बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी की आप लोग उंगलियां चाटने में मजबूर हो जाएं और दो की जगह चार रोटी बच्चे भी एक्स्ट्रा खाएंगे। तो चलिए पूरा प्रोसेस ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ मैंने बिल्कुल मुलायम से लिया है तुरई, या रिरुआ जिसे बोलते हैं या निनुआ भी बोलते हैं। तो इसको इस तरह से छील के, मतलब इसका छिलका अलग करके दोनों साइड से कट करना और पीस से इस तरह से कट लगा लेना है। अगर बड़े साइज के हैं तो इस तरह से दो या तीन पीस में कट कर लीजिएगा। यहीं तो यहीं आलू को भी इसी तरह से लॉन्ग साइज में कट करना है और ये मैंने प्याज को भी इस तरह से बड़े साइज में कट किया और एक एक इसको इस तरह से अलग कर लिया है। अब यहीं एक कढ़ाई में चार से पाँच बड़े चम्मच सरसों का तेल मैंने गर्म किया है। आप यहाँ कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। इस तरह से गर्म तेल में प्याज को हल्का सा फ्राई कर लेंगे और प्याज को फ्राई करने के बाद इसको अलग कर लेते हैं। यही ना जो आलू को कट करके रखा है इसको भी इसी तरह से ऐड करके और इसको भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे। आलू को फ्राई करने के बाद अलग कर लेना है और इसी तरह से ये रिरुआ को भी डाल के और इसमें फ्राई कर लेंगे। कवर कर देते हैं क्योंकि इससे पानी बहुत ज़्यादा चिटकता है, इसलिए जलने का भी डर होता है। अब ये एक दो बार चेक कर लीजिएगा और इनको इसी तरह से फ्राई करके अलग कर लेते हैं। अब जो कढ़ाई में तेल बचा है ना, इसी में हम थोड़ा सा जीरा और साथ ही थोड़ी सी हींग ऐड कर रहे हैं। इसको हल्का सा सौटे करने के बाद यहीं बारीक कटी हुई दो प्याज को ऐड किया मैंने और अब ना इनको हल्का सा तेल में पका लेते हैं। प्याज का जैसे थोड़ा सा कलर चेंज होता है ना, तो यहीं एक चम्मच तक लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड किया है। इसको भी मिक्स कर लेते हैं और तेल में ही अच्छे से पका लेना है। यहीं दो से तीन मिर्च को ना मैंने लॉन्ग साइज में कट करके ऐड किया है। चुटकी भर यहाँ हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और साथ ही दो से तीन चम्मच तक यहाँ धनिया पाउडर ऐड करेंगे। यही काश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर रहे हैं और अगर आपको तीखा पसंद है तो तीखी मिर्च ऐड कर सकते हैं। यही हल्का सा सब्जी मसाला ऐड करना है और थोड़ा सा पानी डाल के सारी चीज़ों को मिक्स करके और मसालों को हल्का सा फ्राई कर लेना है, मतलब हल्का सा पका लेना है। जैसे यहाँ थोड़ा सा मसाले पक जाते हैं ना, यही मैंने दो चम्मच तक बेसन को रोस्ट करके रखा है और अब इसमें ट्रांसफ़र कर लेते हैं। यही दो टमाटर की प्योरी ऐड करना है और अब सारी चीज़ों को मिक्स करना है। इसको तब तक अच्छे से पकाना है जब तक कि मसालों से थोड़ा सा तेल नहीं छोड़ देता। इस प्रोसेस के बाद यहाँ लगभग एक से डेढ़ गिलास पानी ऐड करना है। जिस हिसाब से आपको इसकी ग्रेवी रखना है उस हिसाब से इसे पानी ऐड करना है। मैंने लगभग एक गिलास तक पानी ऐड कर दिया थोड़ा थोड़ा सा करके। और अब ना यहाँ स्वाद अनुसार नमक ऐड करना है। अब इसको कवर करके एक मिनट के लिए पकाते हैं, यानी जब तक कि इसमें बबल्स नहीं आ जाते। अब यहीं चेक कर लेते हैं और ये बाकी फ्राई की हुई चीज़ें इसमें ऐड करना है, जैसे तरोई, आलू और प्याज, ये सारी चीज़ों को इसमें ऐड करना है।
और अब यहाँ थोड़ा सा गरम मसाला भी साथ में ऐड कर रहे हैं, एक छोटा चम्मच। यहीं आप चाहें तो थोड़ा सा कस्तूरी मेथी ऐड कर सकते हैं या आप यहाँ हरी धनिया भी ऐड कर सकते हैं। अब इसको मिक्स करने के बाद कवर करते हैं और सिर्फ दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में पकाना है। अब दो मिनट बाद ढेर सारी हरी धनिया ऐड करना है और इसको मिक्स करना है और ये चटपटी सी मसालेदार आपकी तरोई या nenua ki sabji बनके रेडी हो गई है। चलिए इसको गर्मा गर्म रोटी और चावल के साथ सर्व करते हैं। और कैसा लगा इसको बनाने का तरीका कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.